A very happy good morning to all my dear students. I hope you all are doing well. और करोगे क्यों नहीं, चैप्टर 13 के टू पार्ट्स थे ही इतना इंटरेस्टिंग, खूब एंजॉय किया है हमने और थर्ड पार्ट को भी हम उतना ही एंजॉय करेंगे, लेकिन उससे पहले आनंद लेते हैं एक छोटी सी दो दोस्तों की कहानी का। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी। एक गाँव में दो दोस्त होते हैं। छोटे वाले की उम्र लगभग आठ साल और बड़े वाले की बारह साल की उम्र थी। दोनों के घर भी आमने सामने होते हैं, तो वो साथ साथ स्कूल जाते हैं और एक इकट्ठे बैठ के अपना होमवर्क भी करते हैं और साथ साथ खेलते भी हैं। एक दिन वो खेलते हुए गाँव से थोड़ा दूर निकल जाते हैं और भागते भागते जो बड़े वाला होता है वो कुएँ में गिर जाता है। उसको कुएँ में गिरा हुआ देखकर छोटा वाला एकदम से डर जाता है और वो चारों तरफ देखता है, उसे वहाँ कोई नहीं नजर आता। हाँ, कुएँ से थोड़ी दूरी पे एक बाल्टी पड़ी होती है जिसके डोरी बंधी होती है। उसने बिना एक पल गंवाए भाग के उस बाल्टी को कुएँ में डाल दिया और उसे कहा कि तू इस बाल्टी को जोर से पकड़ ले, मैं तुझे बाहर खींचूँगा। और वो अपना पूरा जोर लगा देता है, खींचता रहता है, खींचता रहता है। साथ में अपने दोस्त को ये भी कहता रहता है कि देख, तूने बाल्टी छोड़नी नहीं है, तूने रस्सी छोड़नी नहीं है। और उसने अपने पूरे दम से उसे बाहर निकाल लेता है। जैसे ही बड़े वाला बाहर निकलता है, वो भाग कर छोटे को गले लगा लेता है और दोनों बहुत खुश होते हैं। लेकिन साथ में ही वो ये सोच कर डर जाते हैं कि अब घर पहुँचने पे खूब जोरदार मार पड़ेगी, क्योंकि काफी देर हो चुकी होती है। जैसे ही वो गाँव पहुँचे, गाँव वाले उनके लिए परेशान थे, परंतु जब उन दोनों ने अपनी आप बीती सुनाई तो किसी को उनकी बात पे विश्वास नहीं हुआ। तो वे सब अपने अमीर चाचा, जो कि गाँव में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे थे और हमेशा सच बोलते थे, उनके पास गए। उन्होंने उन बच्चों की बात बताई तो चाचा ने बड़े आराम से जवाब दिया कि हाँ, ये लड़का ठीक ही कह रहा है, इसने निकाला होगा इसको। पर गाँव वाले हैरान हो गए, कहते चाचा जो ये छोटे वाला है ये इतना कमजोर सा है, ये लड़के को तो कुएँ से क्या निकालेगा, ये पानी से भरी हुई बाल्टी भी नहीं निकाल सकता। चाचा ने कहा नहीं, ये लड़का सच बोल रहा है। फिर गाँव वाले हैरान हो गए कि आप बताइए तो सही कि ये ऐसा अजूबा हुआ कैसे। तब चाचा ने कहा कि भाइयों, इसे वहाँ कोई रोकने टोकने वाला नहीं था, कोई इसके दिमाग में नेगेटिव थॉट डालने वाला नहीं था। यानी कि इसने जो काम किया उस पे इसका पूरा ध्यान केंद्रित था और अपने ऊपर अटूट विश्वास था। तो बच्चों, जो छोटे दोस्त के अंदर अटूट विश्वास था, वही डोर, वही विश्वास की डोर आपके अंदर भी विराजमान है। जरूरत है उसको जागृत करने की। और जब आप इस पूरे अटूट विश्वास के साथ जिस भी सब्जेक्ट को पढ़ोगे, देखते ही देखते वो सब्जेक्ट आपका हो जाएगा, जैसे चैप्टर थर्टीन आपका हो गया है। तो थर्ड पार्ट को स्टार्ट करें।
चलो एक बार जो टू पार्ट्स हमने किए हैं अभी तक, एक बार उनसे फिर से थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं कि हमने क्या क्या सीखा था। ये देखिए मैग्नेट मैग्नेट के टू पोल्स होते हैं, north south pole, like pole repel करते हैं, लाइक पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, हम जानते हैं। फील्ड लाइंस जो है नॉर्थ पोल से अराइज होती है, साउथ में मर्ज होती हैं, इतना भी हम जान चुके हैं। और जो मैग्नेट है, ये जो फील्ड लाइंस है, ये बाहर अपने मैग्नेटिज्म वाले रीजन में, अपने सराउंडिंग में अगर कोई और मैग्नेटिक डिवाइस रखी जाती है तो उस पर एक फोर्स एग्जर्ट करती है। सेम वही फोर्स कोई करंट कैरिंग कंडक्टर भी अपने सराउंडिंग में क्रिएट करता है बिकॉज ऑफ फील्ड लाइन से। ये हम जान चुके हैं। ये स्ट्रेट है, लूप से भी किस तरीके से क्रिएट होता है, और इसको जो फील्ड की डायरेक्शन होगी फील्ड लाइंस की, उसको हमने मैक्सवेल के राइट हैंड थंब रूल से फाइंड आउट भी किया था। और साथ के साथ हमने ये भी जाना था कि जो नॉर्थ पोल में करंट की डायरेक्शन होती है वो एंटी क्लॉकवाइज होती है और साउथ पोल में क्लॉकवाइज होती है। और सबके लास्ट में, सेकंड पार्ट में लास्ट में हमने जाना कि अगर ये लूप बहुत सारे इकट्ठे हो जाए और ऐसे सिलेंड्रिकल शेप में आ जाए तो ये एक सोलेनॉइड बन जाती है। और सोलेनॉइड की जो प्रॉपर्टीज है वो ऑलमोस्ट परमानेंट मैग्नेट की प्रॉपर्टी जैसी होती हैं। यानी जब इसमें करंट करंट पास कराया जाता है तो ये बिल्कुल इस मैग्नेट की तरह बिहेव करना शुरू कर देती है। तो अब स्टार्ट करते हैं थर्ड पार्ट, और इसमें हम सीखेंगे कि force on a current carrying conductor in a magnetic field. पहले हमने क्या जाना कि कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है वो बाहर मैग्नेटिज्म क्रिएट करता है, यानी कैंपस निडल को लेके आते हैं तो वो डिफ्लेक्ट हो जाती है। अब अगर इस करंट कैरिंग कंडक्टर को हम किसी दूसरे मैग्नेटिक फील्ड में रखें तो क्या होगा, आने वाली स्लाइड्स में हम जानेंगे। साथ के साथ जो भी होगा यहाँ पे उस करंट कैरिंग कंडक्टर के साथ, उसको हम फाइंड आउट करेंगे फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। और साथ में हम ये भी जानेंगे कि मैग्नेटिज्म की मेडिसिन में क्या इंपॉर्टेंस है, और लास्ट में हम जानेंगे इलेक्ट्रिक मोटर के बारे में। तो till now we have learned that an electric current flowing through a conductor produces a magnetic field and the field so produced exert a force on a magnet placed in the vicinity of the conductor. French scientist Adrien Marie Ampere ने सबसे पहले ये सजेस्ट किया कि अगर करंट कैरिंग कंडक्टर अपना फोर्स एक्सर्ट करता है तो उसको अगर हम किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखें तो वो मैग्नेटिक फील्ड भी उसके ऊपर उतना ही इक्वल अमाउंट में एंड अपोजिट फोर्स एक्सर्ट करेगा। उसके लिए इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए सिंपल सी एक्टिविटी है, मैं इस डायग्राम से आपको क्लियर करूंगी। इसके लिए हमें चाहिए लेबोरेटरी स्टैंड, फिर ये ऊपर रोड है और एक एल्यूमिनियम रोड ली हुई है ए और बी एंड से, एक हमें source, electric source. तो दो सेल की बैटरी यहाँ लगाई हुई है, की है और this is the connecting wire, horse shoe magnet. ये इतना सा मटेरियल चाहिए। अब स्टैंड के ऊपर इसको हॉरिजॉन्टली लटका देते हैं। देखने में तिरछी लग रही है बट बेसिकली ये हॉरिजॉन्टली होती है। मैं आगे वीडियो में आपको और अच्छे से इसको दिखा दूंगी, अभी आप डायग्राम से समझ लीजिए। तो ये हॉरिजॉन्टल लगाई और इसके ऊपर नाइन परपेंडिकुलर, मतलब वर्टिकली रखेंगे हम, जो हॉर्सशू मैग्नेट है उसका नॉर्थ पोल अर्थ की तरफ होएगा और जो साउथ पोल होएगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। अब जैसे ही की को हम बंद करते हैं, इस पूरे सर्किट के अंदर करंट पास होना शुरू हो जाता है। अब करंट कहाँ से एंटर कर रहा है? बी एंड से ए की तरफ आ रहा है। आप और साथ में जो फील्ड है, इस मैग्नेट का, की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो किधर होगी? नॉर्थ टू साउथ, ये हम पहले ही जानते ही हैं, तो ये इस तरफ होएगा। तो इस रोड के ऊपर जो ये रोड इस मैग्नेट के ऊपर फोर्स एग्जर्ट कर रही है, तो ये मैग्नेट भी इसके ऊपर फोर्स एग्जर्ट करेगी, जिससे इसमें डिफ्लेक्शन होगा, ये अपने पाथ से डिस्प्लेस हो जाएगी, तो ये लेफ्ट साइड में मूव करेगी, राइट। और अगर हम इस हॉर्स शू मैग्नेट के पोल्स के को चेंज कर दें, यानी ग्राउंड की तरफ साउथ पोल कर देते हैं और ऊपर की तरफ नॉर्थ पोल कर देते हैं, तो जो इसमें डिस्प्लेसमेंट होएगा वो राइट साइड होएगा। साथ ही साथ अगर हम करंट की डायरेक्शन चेंज कर दें, यानी ए की तरफ से एंटर करवा रहे हैं, बी की तरफ से बाहर निकाल रहे हैं, तो भी जो डिस्प्लेसमेंट होएगी वो राइट साइड में होएगी, क्योंकि ये हम न्यूटन के थर्ड लॉ से भी जानते हैं कि every action has equal and opposite reaction, जो सबसे पहले करके दिखाई एड्री मेरी एम्पियर ने इस एक्टिविटी के थ्रू। तो ये स-, यहाँ पे मैंने इस सारी एक्टिविटी को डिटेल में लिखा हुआ है, इसको आप रीड कर। अभी जो हमने एक्टिविटी की है उसका एक ये लाइव वीडियो देखेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी और अच्छे से हो जाएगी। ये मैंने नेट से लिया है, देखिए बिल्कुल वैसा ही सेटअप तैयार किया है। सोर्स भी है, लेबोरेटरी स्टैंड है जिसपे कंडक्टर को, अ, लटकाया हुआ है, और ये हॉर्सशू मैग्नेट है, उसको भी स्टैंड के ऊपर स्टेबल किया हुआ है। अब आपको इनकी लोकेशन बिल्कुल क्लियर हो रखी है। अभी की बाहर है और ये सारे, अ, इसके कंपोनेंट्स हैं इलेक्ट्रिक सर्किट के, जिससे आप पहले से ही फैमिलियर हैं। तो जैसे ही, अ, देखिए यहाँ पे अभी क्या है, इसकी लोकेशन जीरो पे आ रही है, बिल्कुल जो कंडक्टर है वो जीरो पे है, मतलब अपने, अपने पोजीशन पे वो स्टेबल है। बट क्या होगा, जैसे ही इस की को प्लग में लगाएंगे, लगाया, करंट फ्लो होना शुरू हो गया, करंट की डायरेक्शन इधर से जा रही है, तो इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो किधर हुआ, राइट साइड में।
क्लियर हो गई बात? क्यों हुआ? क्योंकि जैसे ही कंडक्टर में करंट जाएगा, इसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फ़ील्ड क्रिएट होएगी। और दूसरी जो हॉर्सोई मैग्नेट है, इसमें भी मैग्नेटिक फ़ील्ड है, इसकी डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ है। ठीक? अब यहाँ पे, अब लेफ़्ट साइड क्यों जा रहा है? क्योंकि करंट की डायरेक्शन चेंज कर दी है। जैसे ही करंट की डायरेक्शन चेंज हुई, डिस्प्लेसमेंट भी चेंज हो गया। अब मान लीजिए यहाँ पे करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ा दिया है, तो आप देखिए डिस्प्लेसमेंट और ज़्यादा हो गई है। समझ आ रही है? तो जो ये अपने पाथ से हट रही है वो किस पे डिपेंड कर रही है? एक तो करंट के डायरेक्शन पे कर रही है, करंट के मैग्नेट मैग्नीट्यूड पे डिपेंड कर रही है। तीसरी जो ये मैग्नेटिक फ़ील्ड रखा है, जो हॉर्सोई मैग्नेट रखी है, इसका मैग्नेटिज्म कैसे है और जो डिस्प्लेसमेंट है उसको हम फाइंड आउट कैसे करें, उसको करेंगे बच्चों फ्लेमिंग्स लेफ़्ट हैंड रूल से। उससे बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी। मैं आने वाली स्लाइड में लेफ़्ट हैंड रूल को और क्लियर कटली आपको बताऊँगी। तो किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर मैग्नेटिक फ़ील्ड को लेके आया जाता है तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है और जो मैक्सिमम फोर्स होएगा वो तभी होगा जब वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, ये ध्यान रखना है। अगर ये पैरेलल में होंगे तो कोई भी फोर्स उस पर नहीं लगेगा। ये बिल्कुल आ, मेरे ख्याल से कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो गई है आपको इस वीडियो से। चलो जी, अब हम जान लें कि फ्लेमिंग ने लेफ़्ट हैंड रूल से इस डिस्प्लेसमेंट को कैसे एक्सप्लेन किया। ये क्या कह रहा है कि अगर हम अपने थंब को, फोर फिंगर को और मिडल फिंगर को इस तरीके से स्ट्रेच करें कि ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों, मतलब तीनों क्या है, अपने हाथ को करके देखो आप, एक मिनट वीडियो को पोज देके अपने लेफ़्ट हैंड को लो और आपने ऐसे इनको करना है एडजस्ट कि थंब फोर फिंगर के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए तो फोर फिंगर जो है वो मिडल फिंगर के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए, ऐसे स्ट्रेच करना है। तो यहाँ पे जो थंब की डायरेक्शन होएगी वो फोर्स को कि भाई डिस्प्लेसमेंट किस तरफ़ हो रही है उसको इंडिकेट करेगी। जो फोर फिंगर है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड को, जो फ़ील्ड लाइन्स हमने पहले पढ़ी हैं उसको इंडिकेट करेगी, और जो मिडल फिंगर है वो करंट की डायरेक्शन को इंडिकेट करेगा। इस डायग्राम में से समझिए, देखिए जो हमने बाहर मैग्नेट रखी थी उसकी फ़ील्ड लाइंस किधर है, नॉर्थ टू साउथ। इस करंट में जो ये कंडक्टर है इसमें करंट ऊपर से ये नीचे की तरफ़ आ रहा है, ये वाली डायरेक्शन, ठीक है। तो मोशन किधर होएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में। देखो एक दूसरे ये नीचे जा रहा है, मतलब स्क्रीन से बाहर की तरफ़ आ रहा है, नीचे नहीं बोलेंगे हम, स्क्रीन से बाहर की तरफ़ आ रहा है। और जो मैग्नेट, इस मैग्नेट से जो फ़ील्ड है वो किधर जा रही है, वेस्ट टू ईस्ट जा रही है। तो मोशन किधर होएगा बच्चों, अपवर्ड डायरेक्शन में। क्लियर हुआ? अपने हाथ से करके देखो आप, बहुत अच्छे से ये समझ में आ जाएगा।
यहाँ पे कुछ अलग अलग पोजीशंस से इसको मैंने और क्लियर करने की कोशिश करी है। देखिए इस जगह पे क्या है, ये मैग्नेटिक फील्ड है जो कि स्ट्रॉन्ग मैग्नेट हमने रखी थी, ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो ये जो करंट की डायरेक्शन है वो इधर आ रही है, ठीक। और फोर फिंगर ये मैग्नेटिक फील्ड है, तो जो मोशन होएगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में, थंब किधर आ गया, बिल्कुल अपवर्ड, इसके साथ आपने स्ट्रेच करना है। अब अगर मान लो हम इनको जो बार मैग्नेट्स हैं इनकी पोजीशन हम चेंज कर दें, यानी नॉर्थ पोल को ऊपर की तरफ रखा, साउथ को नीचे की तरफ रखा, तो ऑब्वियसली जो फील्ड है उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। और ये करंट है, करंट इधर से इधर जा रहा है, ठीक है। करंट की डायरेक्शन क्या है, जैसे इसको ऑन करेंगे हमें पता ही है कि पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाएगा, तो जो मोमेंट होएगी वो आपकी ईस्ट डायरेक्शन में होगी। देखिए ध्यान से इसको, ठीक है। ये करंट की डायरेक्शन, ये फोर फिंगर फील्ड लाइन को बता रही है, और जो थंब की डायरेक्शन है वो डिस्प्लेसमेंट दिखा रही है कि डिस्प्लेसमेंट किधर होगा। अगर इनको इस तरीके से अरेंज करते हैं तो आपका बिल्कुल ये चीज आ जाएगी। तो अपने हाथ को ट्विस्ट करके, अपने रिस्ट को ट्विस्ट करना है, ऊपर से इन तीनों को, थंब को, फोर फिंगर और सेंटर फिंगर को बिल्कुल स्ट्रेच रखना है और तीनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल होना चाहिए, परपेंडिकुलर होने चाहिए, तभी मैक्सिमम होएगा। इसकी शॉर्ट फॉर्म जो है वो एफ बी आई होती है, एफ फॉर फोर्स, बी से मैग्नेटिक फील्ड होता है, आई से इलेक्ट्रिक करंट होता है। ये इसको कई बार एफ एम सी भी बोला जाता है, एफ से फादर, एम से मदर, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो मदर हो गई, और सी से चाइल्ड, करंट को चाइल्ड के साथ, तो ये दे दिया जाता है। अब यहाँ एक और ये लोकेशन है, इसमें भी आपको कॉन्सेप्ट, इसको आप समझ लीजिए। ये देखिए फोर फिंगर की तरफ ये किसका है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, करंट आपकी मिडल फिंगर में आ रही है, तो थंब किधर जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में। इस पिक्चर में भी नॉर्थ टू साउथ जो आपका मैग्नेटिक फोर फील्ड होता है वो नॉर्थ टू साउथ, और करंट की डायरेक्शन किसको लेते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल टू नेगेटिव, जबकि इलेक्ट्रॉन किधर फ्लो होते हैं, नेगेटिव टू पॉजिटिव। कई बार क्वेश्चनों में भी ऐसे पूछ लेते हैं, वो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन बताते हैं, फिर आपसे इससे क्वेश्चन पूछते हैं और बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। तो आपने करंट की डायरेक्शन हमेशा इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन के ऑपोजिट लेके चलना है। नेक्स्ट आता है मैग्नेटिज्म इन मेडिसिन। आपने एमआरआई तो नाम सुना ही होगा, मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग, जिससे हमारे इंटरनल ऑर्गन्स की पिक्चर बहुत अच्छे से क्लियर हो जाती है। वहां पे भी मैग्नेटिज्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। जब इनर ऑर्गन्स की पिक्चर क्लियर हो जाती है तो उस जो भी डिजीज होती है उसको डायग्नोज करना इजी हो जाता है। अपनी बॉडी में हार्ट एंड ब्रेन दो ऐसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन हैं जहां मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा अमाउंट में क्रिएट होता है।
बच्चों, कभी आपने सोचा है कि फैन कैसे घूम रहा है, वॉशिंग मशीन कैसे घूम रही है, ग्राइंडर, मिक्सर, जूसर, ये सब कैसे चलते हैं, कैसे वर्क करते हैं? हाँ, बिल्कुल सुना होगा आपने, सुना है कि उनके बीच में एक मोटर होती है। तो मोटर है क्या? Motor is a device that converts the electrical energy into mechanical energy, right? आपने एनर्जी की वेरियस फॉर्म्स नाइन्थ क्लास में पढ़ी हैं कि जब काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी दोनों इकट्ठी काम करती हैं तो वो बन जाती है मैकेनिकल एनर्जी। यानी energy neither be created nor be destroyed, we can convert its one form to another form. Electrical energy जो कि काइनेटिक से ही प्रोड्यूस होती है और यहाँ पे आके ये मैकेनिकल में चेंज हो जाती है मोटर के थ्रू। अब ये जाने कि ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करती है। बिल्कुल वही प्रिंसिपल है जो पीछे वाली एक्टिविटीज में हम कर चुके हैं। क्या कि when a current carrying conductor is placed in a magnetic field, the magnetic field exert a force on a conductor due to which conductor rotates continuously. इतना फोर्स एग्जर्ट करता है कि उसकी वजह से जो कंडक्टर है वो कंटिन्यूअसली मूव करना शुरू कर देता है। आइए अब देखें कि इस इलेक्ट्रिक मोटर के मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं। मैग्नेटिक पोल हैं बच्चों, नॉर्थ एंड साउथ पोल, और इनके दूसरे एंड पीछे की तरफ हैं, क्योंकि पोल जो है हमेशा पेयर में प्रेजेंट होते हैं और स्ट्रॉन्ग लेने होते हैं हमें ये, तभी मोटर वर्क करेगी। एक इसमें ये A B C D, A B C D rectangular coil है और नेक्स्ट इसका कंपोनेंट होते हैं स्प्लिट रिंग। इसके टू पार्ट्स हैं पी एंड क्यू। पी जो कनेक्टेड है वो ए एंड से, कॉइल के ए से पार्ट से कनेक्टेड है, और साथ के साथ ये एक्स जो एंड है ये इस कनेक्टिंग वायर का स्टेबल एंड है, ब्रश बोलते हैं, एक्स वाई टू ब्रशेस है जो कि स्टेबल है। इनके साथ ही अटैच है ये स्प्लिट रिंग, और स्प्लिट रिंग के अंदर ये एक्सेल यानी कोई रोड जिसके ऊपर की split ring along with the rectangular coil rotate, ये घूमती है। और ये कनेक्टिंग वायर और ये सोर्स है बैटरी जिसमें फाइव सेल्स की बैटरी लगी हुई है, एंड दिस इज की। तो ये all these are the components. अब हम बात करें कि ये इलेक्ट्रिक मोटर वर्क कैसे करती है, तो उसके लिए सबसे पहले तो हम यही देख लेते हैं कि जो ये मैग्नेट है इसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर होंगे बच्चों, नॉर्थ टू साउथ। इनकी डायरेक्शन ये है। मैं यहाँ पे बस ये दो ही आपको कर देती हूँ, ये, ये फील्ड लाइंस की डायरेक्शन है, क्लियर। अब इन डायरेक्शन के पैरेलल कौन से एंड है इसके रेक्टेंगुलर कॉइल का, एडी, क्योंकि एडी इसके पैरेलल ही है, राइट, और ऊपर बीसी, ये भी इन फील्ड लाइंस के पैरेलल है, राइट। ये यहाँ कटनी नहीं चाहिए।
तो इन दोनों एंड्स पे तो ये मैग्नेटिक फोर्स कोई बीसी पे और एसी पे तो कोई भी फोर्स एग्जर्ट नहीं करेंगे, ये हम पहले से जानते हैं। अब जो इनके परपेंडिकुलर हैं वो कौन सा है, A and B, C and D, इनके ऊपर फोर्स एग्जर्ट होएगा जब हम इसमें करंट पास कराएँगे, क्योंकि अभी तक तो ये कोई मैग्नेट की तरह बिहेव ही नहीं कर रही। तो अब देखिए कि हम इसमें करंट को पास करवाते हैं, जैसे ही की को ऑन करेंगे करंट इस एंड से पॉजिटिव टर्मिनल से एक्स ब्रश से पी स्प्लिट रिंग से अटैच होके ए एंड की तरफ एंटर हो गया, ये करंट इधर चला गया, राइट। तो करंट की डायरेक्शन क्या हुई, A to B, then B to C, C to D और डी टू आ गया है, क्यू स्प्लिट रिंग का एंड है और वाई एक्सिस पे, ये इसकी डायरेक्शन हो गई। ये देखिए ए बी एंड में ये अपवर्ड जा रहा है और सी डी में ये डाउनवर्ड आ रहा है। इतनी बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। अब आप ये देखिए लेफ्ट हैंड रूल से अपने हाथ को आप स्ट्रेच कीजिए कि अगर करंट की डायरेक्शन यानी फोर फिंगर ऊपर की तरफ जा रही है, मिडल, मिडल फिंगर आपके ऊपर की तरफ है और जो फील्ड लाइन है वो वेस्ट टू ईस्ट की तरफ जा रही है, तो जो आपका फोर्स एग्जर्ट होगा, फोर्स किधर होएगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स होगा। क्लियर होगी बात? क्योंकि तभी तो एक दूसरे के ये परपेंडिकुलर होएँगे। ये अपवर्ड डायरेक्शन में ये इधर जा रहा है तो फोर्स किधर जाएगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अब आप सी डी आर्म पे देखिए, सी डी आर्म पे क्या हो रहा है, करंट नीचे की तरफ आ रहा है तो फोर्स लगेगा बच्चों इसमें अपवर्ड डायरेक्शन में। अब जब इस पे फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो ऑब्वियसली जो आर्म है वो किधर मूव करेगी, डाउनवर्ड करेगी। इसमें अपवर्ड होएगा, मतलब करंट की डायरेक्शन ऑपोजिट होगी तो फोर्स की डायरेक्शन भी ऑपोजिट होगी, तो इसमें फोर्स मतलब नीचे से इसको ऊपर की तरफ धकेलेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्या करेगी, जैसे ही ये ऊपर की तरफ गई ये स्प्लिट रिंग, यहाँ जो पी हिस्सा है स्प्लिट रिंग का ये आके एक्स ब्रश से अटैच हो जाएगा, यहाँ जुड़ जाएगा, ये इधर से रोटेट होके, और जो पी है वो इधर घूम के वाई से ज्वाइंट हो जाएगा। अब जैसे ही ये स्प्लिट रिंग घूम के इधर आ गई, इनकी जगह चेंज हो गई, तो ऑब्वियसली करंट की डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अब करंट किधर जा रहा है, अब इस एक्स से करंट कहाँ जाएगा, डी से सी की तरफ जाएगा। ध्यान से देखो इसको, जैसे ही यहाँ पे ये करंट वापस आया है, स्प्लिट रिंग रोटेट होके जो क्यू एंड है वो एक्स के साथ अटैच हो जाएगा और पी जो है वाई के साथ हो जाएगा। उससे जो डायरेक्शन है करंट की वो चेंज हो जाएगी। अब करंट की डायरेक्शन क्या हो गई, D to C then B to A. अब डायरेक्शन इस साइड जा रही है तो ऑब्वियसली ये वाले इसके ऊपर जो फोर्स लगेगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगा।
इधर पैरेलल में कुछ लगता ही नहीं है। अब यहाँ करंट क्या आ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, तो जो फोर्स है वो अपवर्ड हो जाएगा। ओके, अब ये कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। एक बार दोबारा समझिए, यहाँ से करंट गया एक्स से ए, ए से बी, बी से सी, सी से डी, ए आया। तो करंट अगर अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो इस, इस बार मैग्नेट के स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसमें जो डिस्प्लेसमेंट होएगी वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होएगी, और जब इधर आएगा तो डिस्प्लेसमेंट अपवर्ड डायरेक्शन में होगी, क्योंकि हमने करंट की डायरेक्शन चेंज कर दी है। अब बात करते हैं कि एक टर्न हो गया यहाँ पे हाफ, ये एक राउंड पूरा हुआ और यहाँ आते ही स्प्लिट रिंग घूम के इस एक्सेल पे घूम के इसका जो क्यू है, स्प्लिट रिंग का जो क्यू पार्ट है वो एक्स से जुड़ जाएगा और इसका पी पार्ट जाके वाई से जुड़ जाएगा। तो घूमा कौन है, स्प्लिट रिंग घूमी है, उसके साथ ही कनेक्टेड इसके आर्म्स भी घूम गई हैं, और ये जो सोर्स है वो एज इट इज है। सोर्स से हमने उसके जो टर्मिनल्स हैं पॉजिटिव और नेगेटिव उनको चेंज नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ स्प्लिट रिंग घूमी है जिससे करंट की डायरेक्शन कॉइल के अंदर चेंज हो गई, और जैसे ही करंट की डायरेक्शन चेंज हो गई इसकी रोटेशन भी, जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी चेंज हो गई। मतलब कि पहले ये नीचे की तरफ आया, ये ऊपर गया, अब जब करंट इधर आया तो फिर ये नीचे की तरफ, ये ऊपर, तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, वो मोटर इस तरीके से वर्क करेगी। अब बात करते हैं कि ये जो फोर्स एग्जर्ट किया है इनने, इस मैग्नेटिक फील्ड ने, वो किस पे डिपेंड करता है। पहली बात तो इन मैग्नेट की पावर पे कि कितना मैग्नीट्यूड है उसका। दूसरी बात कि हमने करंट कितना सप्लाई किया है, क्योंकि जितना करंट होएगा कंडक्टर उतने ही ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा, और ये जितना फोर्स एग्जर्ट करेगा उतना ही इसके ऊपर भी लगेगा। तीसरी बात, इस कंडक्टर की लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। अगर एक ही है सिंगल वायर की है तो उसमें डिस्प्लेसमेंट कम होएगी, धीरे धीरे चलेगी, लेकिन अगर ये कॉयल हमने बहुत सारे जैसे आपने सोलेनॉइड में बनाई थी उस तरीके की है तो उसमें जो रोटेशन होएगी वो फास्ट होगी। तो ठीक है, एक सिंपल सा मॉडल ये यहाँ बनाया हुआ है। सेल, ड्राई सेल लिया है, इस ड्राई सेल के ऊपर ये रिंग मैग्नेट रख के और ये दो स्मॉल वायर्स से स्टैंड बनाया और ये कॉपर वायर की कॉइल बना के जैसे ही इनका कनेक्शन करते हैं पॉजिटिव का नेगेटिव टर्मिनल में, आप देखेंगे कि ये जो छल्ला है वायर का बना हुआ ये रोटेट करना शुरू कर देता है। तो बहुत सिंपल सा इसका प्रिंसिपल है। आने वाली वीडियो में मैं और इसको अच्छे से क्लियर कर देती हूँ, वहां जब आप लाइव देखेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियरिटी अच्छे हो जाएगी। ये सारे पार्ट्स जो कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ, कैसे वर्क करती है ये भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अब इस वीडियो में देख लीजिए आप, रोटेशन हो रही है एंटी क्लॉकवाइज, करंट की डायरेक्शन देखिए, ये देखिए नीचे जा रहा है, एक ऊपर आ रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर आ रहा है, और आपने इधर स्प्लिट रिंग को भी ध्यान से देखना है।
एक्सेल जिस रोड के ऊपर ये rectangular coil and split rotate कर रही हैं। पी क्यू ब्रश जो है वो सॉरी एक्स वाई जो ब्रश है वो स्टेबल होते हैं, ये बात आपने ध्यान रखनी है। ये ही लेंगे ब्रशेस फिक्स्ड हैं, ये कनेक्शन के साथ कनेक्टेड है, पूरा स्ट्रक्चर क्लियर है आपको। वही है एक्सेल, रेक्टेंगुलर कॉयल और ये मैग्नेट है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है और ये आपकी बैटरी है। अब करंट की डायरेक्शन देखिए किधर से करंट आ रहा है, ये जान चुके हैं आप, ब्रश है, एक्सेल है, ओके। करंट आया और इसने रोटेट करना शुरू कर दिया, एंटी क्लॉकवाइज ये घूम रही है। देखिए पी, एक बार पी आके एक्स से जुड़ रही है तो दूसरी बार क्यू आके एक्स से जुड़ रही है। स्प्लिट रिंग अपनी पोजीशन चेंज कर रही हैं, इसकी वजह से इसके अंदर यहाँ को करंट की डायरेक्शन सेम रहेगी, लेकिन इस कॉयल के अंदर हर हाफ में करंट की डायरेक्शन चेंज हो रही है, इसको बोलते हैं ऑल्टरनेटिव करंट। और ये करंट हमारा कौन सा आ रहा है, डायरेक्ट करंट आ रहा है, डीसी करंट। और इसमें जाके क्या होगी, इसकी डायरेक्शन दो बार बदल रही है, तो इसको बोलते हैं ऑल्टरनेटिव करंट। अब देखें कि इस इलेक्ट्रिक मोटर को कहाँ कहाँ यूज करते हैं। मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता ही चुकी हूँ, इन सारी चीजों में ये इलेक्ट्रिक मोटर काम में आती है। जो कमर्शियल मोटर होती है, यहाँ पे थी हमारी बार मैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट ली हुई थी, और यहाँ पे जो कमर्शियल मोटर है उनके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट होती है, यानी कि जो सोलेनॉइड की बनी होती है वो होती है, और उनमें जो कॉयल होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं, वाउंड्स बहुत ज़्यादा होते हैं उसके, और जो अमरचर होता है वो आयरन का बना होता है, जिससे मोटर की पावर बढ़ जाती है। थैंक्स बच्चों, मेरे साथ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।